नमस्कार दोस्तों, द कविता शो के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। तो मैं पिछले आ, कुछ दिनों में मैं आ, बुंदेलखंड के अलग अलग इलाकों में मैं फील्ड के लिए गई थी और जब फील्ड में गए थे, आप तो जानते हैं कि हमारी ग्राउंड रिपोर्टिंग होती है। तो जब मैं एक गांव में जा रही थी, पैदल चल रही थी, खेतों के पगडंडियों से जा रही थी, तो चारों तरफ का नज़ारा बहुत खूबसूरत था। खेतों में लहलाती हुई फसल को देख कर के मन को बहुत सुकून हो रहा था। चारों तरफ सरसों के पीले पीले फूल, चना की लहलहाती हुई फसल, अरसी, सरसों, मसूरी और अरहर की फसल भी काफ़ी अच्छी है। कहीं कहीं पर ज्वार और बाजरा की भी खेती देखने को मिली है। ये सारी चीज़ें देख कर के मन बहुत अच्छा लग रहा था, आँखों को खास करके बहुत सुकून मिल रहा था। और मैं सोच रही थी कि इस साल अच्छी फसल होगी, लेकिन उसके कुछ दिन बाद जिस तरह से आ, इस बार कड़ाके की ठंड पड़ी है, तो मैं ये भी सोच रही थी कि हाड़ कपा देने वाली ठंड को अगर हम इंसान नहीं बर्दाश्त कर पा रहे तो फसलें इसको कैसे बर्दाश्त कर पाएंगी, कहीं फसलों का नुकसान ना हो जाए। और जब अखबारों में खबर आ रही थी, लगातार गिरता हुआ तापमान दर्ज होकर के अखबारों में आ रहा था, मोबाइलों में आ, क्या कहते हैं, हम रोज़ का तापमान देख रहे थे। बुंदेलखंड में कई बार तीन डिग्री चार डिग्री तक तापमान गया। कानपुर में तो लगातार दो तीन दिन तक ढाई डिग्री सेल्सियस तक तापमान गिरा था। और उसके बाद जिस तरह से आ, हमारे रिपोर्टर बता रहे थे और जो लोग जो लोगों से सूचनाएं आ रही थी कि फसलों को बहुत ज़्यादा नुकसान होने लगा है, खास करके आ, जो आलू है, जो सरसों है, जो अलसी है, उनकी फसलों के जो फूल हैं वो मर गए हैं, पत्तियां पीली पड़ गई हैं, मुरझा गई हैं। जो सरसों का फूल है वहाँ पर कम फूल लगे हैं। अगर आप दूर से देखोगे तो आपको लहलहाती हुई फसल तो दिखेगी, लेकिन जब आप पास में जाएंगे ना सरसों के, तो अगर ज़्यादा फूल लगना, ज़्यादा फूल नहीं है, एक सरसों में कुछ फूल हैं। इसी तरह से अरहर के फूल भी मर गए हैं, मुरझा गए हैं, तो अब उसमें फल नहीं लगेंगे। अगर हम बात करें आलू की, क्योंकि आलू की फसल भी इस बार अच्छी रही। जिन जिन प्रदेशों में ये फसल है, हमने ayodhya से इसका कवरेज किया, महोबा से किया, तो वहाँ से जो आलू की फसल है, किसान हमको बता रहे थे, अगर आप इस वीडियो में भी अगर देखें तो आलू की जो पत्तियां हैं वो पूरी तरह से सूख गई हैं।
सरसों खराब भई बा बच्ची, आलू खराब भई बा, मटर खराब भया है।
हम्म।
लेकिन अलुइया तो पूरा पूरा खराब हो गया ना।
आलू ऐसे सूख गए बा कुल पतिया।
सूख गए बा।
हम्म।
दवाई ववाई ना छिड़काए रहू का?
नहीं दवाई तो ना छोड़ पाए रहे बच्ची।
हम्म।
हम्म।
तो एकदम पैदावारी ना भय।
नहीं।
और गाँव में लोगन के खेती ऐसे अलुइया के खराब हो गई बा।
अब सबके पालवा सबके हियाँ पड़ा बा बच्ची का केवनो ई तो वस चीज तो आए ना पहटवा के पड़ा बा उनके में पड़ा बा इनके में नहीं पड़ा बाटे।
हम्म।
हाँ।
कितना बो, बीघा बोए रहू है?
एक बीघा का पंद्रह पंद्रह बीस होए बच्ची।
हम्म।
हम्म।
आपके गांव में क्या- कितना ऐसे किसान हुई हैं जिनके आलू फसल इस बार ना भय मतलब झुलसा रोग लग गए?
कम से कम वही सत्तर परसेंट।
सत्तर परसेंट हुई हैं। और और कौन खे मतलब फसल में लाग गए भैया झुलसा रोग?
टमाटर में लाग गए हैं गोभी में हो लाग गए हैं।
हम्म। हम्म। ये सब कोहरा की वजह से भय है?
कोहरे की वजह से ही वो।
मैंने किसान यूनियन के ने, नेता जो किसान है बांदा से बैजनाथ अवस्थी जी, उनसे मैंने फ़ोन करके थोड़ा पूछा कि फसलों का किस तरह का इस बार के ठंडी का नुकसान होगा। उन्होंने मुझे बताया कि 20 प्रतिशत तक अभी तक नुकसान देखने को मिल रहा है, क्योंकि जो सरसों है, अरसी, मसूर है, उनके फूल मर चुके हैं, जैसे मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। और सरसों में माहू लगने का खतरा अभी उनको समझ में आ रहा है, क्योंकि जब फल लगेगा तभी उसके बारे में समझ आया। उन्होंने बताया है कि किसान इससे राहत भी पा सकते हैं। अभी तो ठंड पड़ेगी कि आगे उससे राहत मिलेगी, वो तो मौसम विभाग ही बता पाएगा। लेकिन वो कह रहे थे कि सरकार के द्वारा जो सिंचाई के लिए फव्वारेदार जो पाइप मिलते हैं, अगर उनसे कोहरा के दौरान अगर सिंचाई की जाए तो उससे फूल मरने का और माहू लगने का खतरा नहीं होता है। एक चीज़ और वो हमको बता रहे थे कि वैज्ञानिक बहुत सारी चीज़ें बीच बीच में सर्च करके बताते रहते हैं फसलों को कैसे बचाया जा सके। उन्होंने गांव की तकनीकी मतलब इस तरह से बताया कि खेतों के मेड़ के बीच में अगर हम आग जलाएं और आग का जो धुआं निकलता है उससे फसल को गर्माहट मिलती है, उससे हम अपनी फसल को बचा सकते हैं। मैं इंटरनेट में सर्च करके भी देख रही थी कि क्या किया जा सकता है, तो कई जगह मुझे इस तरह की सर्चिंग भी मिली कि आजकल जो वैज्ञानिक है वो ड्रोन कैमरा बना रहे हैं कि ड्रोन कैमरा को फसलों के बीच में छोड़ करके उस क्या कहते हैं उसकी जांच की जा सकती है कि फसल में किस तरह का नुकसान पहुंचने वाला है, किस तरह से हम फसल का बचाव कर सकते हैं। फसलों का नुकसान हमेशा होता रहता है, चाहे ठंड ज़्यादा पड़े तो, बारिश ज़्यादा हो तो, बारिश कम हो तो सूखा के आसार होते हैं, बाढ़ आ जाते हैं तो अलग तरह की प्रॉब्लम होती है। तो ये जिस तरह से और हमारा जो देश है वो कृषि प्रधान देश माना जाता है। हमारे देश में लगभग 80% लोग हैं जो खेती किसानी का काम करते हैं और खेती किसानी से ही हम सबका जीवन चलता है, हम सब उसी के ऊपर निर्भर रहते हैं। लेकिन इसकी जो मार है, फसल की जो मार है, वो किसान हमेशा से जूझता रहता है। और ऐसा नहीं है कि सरकार उनके लिए कोई योजना नहीं बनाती है, पर ये जो मौसम है ये कैसे काम करता है, कम ज़्यादा बारिश, कम ज़्यादा ठंडी, कम ज़्यादा सूखा, जब इस तरह की चीज़ें होती हैं तो ये सीधी देन है हमारी प्रकृति का। हमेशा किसान भगवान की तरफ देखता है, बारिश नहीं होता तो भगवान को कोसता है, ज़्यादा बारिश हो गई तो भगवान को कोसते हैं, ठंड ज़्यादा पड़ी तो हम भगवान को अच्छा बुरा कहते रहते हैं। आपके इलाके का, आपके राज्य का, आपके गांव का मौसम इस साल कैसा रहा है, आप ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिख कर के बताइए। क्या आपके इलाकों में भी इस बार की ठंड का कोई बुरा प्रभाव पड़ा है, वो भी आप लिख करके बता सकते हैं। इस बार का शो आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइए। अगर शो अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर से शेयर करिए। तो इस बार के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में मैं फिर मिलूंगी कुछ करारी बातों के साथ में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।